बच्चे ये हमारी फोर्थ वीडियो है जो कि DSSSB के क्वेश्चनों के ऊपर है। DSSSB mathematics previous year के क्वेश्चनों के ऊपर ये हमारी फोर्थ वीडियो है। बेटा इस वीडियो में भी हम ट्वेंटी क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। चलो बच्चे स्टार्ट करते हैं। ये बच्चे हिंदी में है, पहले हमने इंग्लिश में की थी, अब ये हिंदी में है। हम बाइलिंगुअल लिख रखेंगे, यानी मैं कुछ वर्ड होंगे जो मैं आपको इंग्लिश में बता दूंगा, फिर वो इजीली हो जाएगा इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी उसको अंडरस्टैंड करना। ठीक है बेटा, ये है छत्तीस वस्तुओं की लागत मूल्य तीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। क्या कह रहा है ये? ये जो थर्टी सिक्स वस्तुओं का आर्टिकल्स का क्या लागत मूल्य है, यानी उसका cost price equal to thirty articles का क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो, यानी find the profit of loss और profit, find the percentage of profit और लॉस। तो बेटा देखो, अब कोई भी आर्टिकल जब ये तीस आर्टिकल बेच देगा, यानी तीस आर्टिकलों का सेलिंग प्राइस जब हो जाएगा तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, छः का, छः का कॉस्ट प्राइस का है तो प्रॉफिट होगा तीस वस्तु बेचने के बाद, तो गुना में हंड्रेड, तो छः पंचा तीस, बीस परसेंट, तो ये twenty percent is the answer. अब बेटा ये है निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा है। फॉर्मूला वही रहेगा, इसको हम शॉर्ट कर लेते हैं। देखो कैसे शॉर्ट करेंगे, इसको मैं पाँच बटे आठ लिख लूँगा, इसको दो बटे तीन लिख लूँगा, इसको सात बटे नौ लिख लूँगा, इसको तीन बटे पाँच लिख लूँगा। बेटा पाँच बटे आठ कितना आ जाएगा, आठ में से पाँच गए तीन, पाँच को तीन से भाग करो, ठीक है, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स कुछ करके। तीन में से दो बटे तीन, तीन में से दो गए एक, और दो को बाद जब एक से भाग करेंगे तो क्या आ गया दो। ऐसे बेटा सात बटे नौ, तो नौ में से सात घटाना है, दो आएगा, उस दो से सात को भाग लेना है तीन पॉइंट फाइव, ऐसे पाँच तीन बटे पाँच, तो ये कितना आएगा डेढ़। सबसे बड़ा क्या है, सबसे बड़ा है सात बटे नौ, सात बटे नौ क्या था फोर्टीन बटे एटीन, तो ये सबसे बड़ा हो गया। बेटा ये एक एक मिनट के भी नहीं, ये दस दस सेकंड बीस बीस सेकंड, ये तो मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है, ये तो बीस बीस सेकंड के क्वेश्चन है। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनोज ने ग्यारह ग्यारह लाख रुपए में एक घर खरीदा, उसकी मरम्मत पे पचास हज़ार रुपये खर्च कर दिए। वह पच्चीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करना चाहता है, तो वह कीमत ज्ञात करें जिस पर घर बेचने की आवश्यकता होगी। बेटा उसकी परचेजिंग कितनी थी, ग्यारह लाख की, इलेवन लाख की। उसने मरम्मत पे, मेंटेनेंस पे कितने लगा दिए, पचास हज़ार। टोटल कितने की हो गया वो, ग्यारह लाख पचास हज़ार का, और उस पर कितना परसेंट प्रॉफिट चाहता है, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक सौ पच्चीस बटे सौ यानी पाँच बटे चार, तो गुणा में पाँच बटे चार। बेटा जब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट, ये बेटा इसको सिंप्लीफाई करो, इसको ऐड करना है, इसको तो बेटा ऐसे ही करना पड़ेगा, इसमें तो आप लिख के ही करना है इसको, क्योंकि जल्दबाजी में हम गलत कर देते हैं। ऐसे एक दूसरे के नीचे जैसे हम लिखते हैं ऐसे लिख के वन टू वन टू ऐसे ऐसे लिख के इसको सोल्व करना है, फिर इसको कर दोगे तो आंसर ये आ जाएगा। नेक्स्ट के देखते बेटा, यदि बारह हज़ार अड़तालीस, हाँ बारह हज़ार अड़तालीस रुपये को एक ratio two ratio five, one ratio two ratio five के अनुपात में विभाजित किया किया गया है, तो दूसरा भाग क्या होगा? बेटा पाँच दो सात एक आठ, आठ का मूल्य कितना है बारह हज़ार अड़तालीस, एक का कितना होगा, इसको आठ से भाग दे दोगे, और कितने में पूछ रहा है दूसरा भाग, तो दूसरे भाग को दो से मल्टीप्लाई करोगे, दूसरा भाग कितना है दो है, तो बेटा आठ एकम आठ, चार आठ पंजे चालीस, आठ सीता अड़तालीस, तो बेटा ये आ गया आठ एकम आठ, आठ पंजे चालीस, पंद्रह सौ छः, पंद्रह सौ छः को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो बेटा तीन हज़ार बारह आ गया। अगला देखो बेटा, दूसरी संख्या ज्ञात करें यदि तीन संख्याएं हैं जिनका योग 115 है, पहले दूसरे का फर्स्ट और सेकंड जो संख्याएं हैं उनका रेशियो कितना है सेवन रेशियो फोर, दूसरी और तीसरी सेकंड और थर्ड का रेशियो कितना है वन रेशियो थ्री। ऐसे क्वेश्चन में बेटा ये देखो, इसके सेवन फोर के बाद वाला खाली है ना यहाँ पे, तो यहाँ भी यही लिख दो जो लास्ट डिजिट है फोर। वन से पहले देखो इससे आसपास और कोई संख्या नहीं है, पहले है तो यहाँ पे वन आ जाएगा, सेम वन ये लिख दें। ऐसे करो seven ratio four ratio twelve, ये बेटा रेशो है इनकी, क्या आ गई है रेशो, तो सात और चार ग्यारह और बारह तेईस, तेईस ही कितना है ट्वेंटी थ्री ही एक सौ पंद्रह है। अब हमें क्या निकालना है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करें, ठीक है, तेईस से एक सौ ग्यारह, एक कितना हो गया एक ही पाँच है, दूसरी संख्या कितनी आ जाएगी चार, चार ही बीस आ जाएगी। ये आंसर हो गया बेटा। बेटा एक पन्ने के मूल्य में साठ प्रतिशत की वृद्धि हुई यदि वह समान है, यानी किसी चीज में साठ परसेंट की वृद्धि हो गई है और वह समान है, यानी बेटा कोई भी आर्टिकल की किसी में भी क्या नाम है क्या हो गई उसकी रेट में इंक्रीज हो गई, लेकिन जो ओवरऑल एक्सपेंडिचर जो पहले था वो इक्वल है, तो बताओ खपत में कितनी कम करनी होगी। अब मान मानो कोई आर्टिकल दस रुपये का था, पहले दस की खपत होती थी, तो टोटल खपत कितने की हो गई थी सौ की, अब उसके कीमत में साठ परसेंट की वृद्धि हो गई, साठ का मतलब है दस की जगह सोलह हो गई, तो खपत कम करनी पड़ेगी, कितनी कम करनी पड़ेगी वो हमें नहीं पता, लेकिन ओवरऑल एक्सपेंडिचर कितना है सौ का ही है। तो बेटा सोलह एक्स सौ है तो एक्स बराबर है सौ बटे सोलह, तो पच्चीस बटे चार, यानी अब जो खपत होगी वो कितनी होगी, पच्चीस बटे चार होगी। तो खपत कम, कम कितनी हुई, कम हुई बेटा दस माइनस पच्चीस बटे चार, पंद्रह बटे चार की खपत क्या हुई है, पंद्रह बटे चार की खपत कम हुई। और बेटा आप क्या निकालना है, कम हुई तो उनके भिन्न, ठीक है, तो रेशो तो बटे में पहले कितनी थी दस, तो पंद्रह बटे चार, दस बटे एक था, बटे एक बटे दस, पंद्रह बटे चालीस, काटोगे पाँच तीन पंद्रह, पाँच आठ तीन रेशो तीन अपॉन थ्री अपॉन एट आ गए। आगे देखो बेटा, जन्म के समय रिया पचास सेंटीमीटर लंबी थी, वह अभी छः वर्ष की है और वह एक पॉइंट जीरो टू मीटर लंबी है। पिछले छः वर्ष में रिया की ऊंचाई कितनी है? बेटा इसमें से ये माइनस कर दोगे तो ये आ जाएगा, यही इसका आंसर है। एक बेईमान व्यापारी गेहूं को, बेटा ये बिल्कुल ध्यान से सुनो, बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन इस क्वेश्चनों को हम काफ़ी डिफिकल्ट बना देते हैं। देखो, एक बेईमान व्यापारी गेहूं के एक पैकेट पर तीस प्रतिशत की छूट देता है, ठीक है। इसके अलावा वह पैकेट में गेहूं बेचते, बेचता है। वास्तव में एक पैकेट में एक हज़ार ग्राम गेहूं होता है। यदि दुकानदार प्रत्येक पैकेट को पंद्रह सौ ग्राम के रुपए में लेबल करता है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। यानी कहने का मतलब बेटा वो है कि एक पैकेट में पहले तो वो ओवरऑल जो प्राइस होता है उसमें क्या दे देता है, तीस परसेंट का डिस्काउंट दे देता है। वो तो चल ठीक है, उसने तीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, लेकिन मेन गड़बड़ वो क्या कहाँ करता है, जो आए, जो वज़न जिसका पंद्रह सौ ग्राम होना चाहिए था वो एक, एक हज़ार ग्राम की वज़न करके पैकेट करके उसको बेच देता है। यानी वो वज़न में बेटा ऊपर नीचे उसने किया हुआ है। अब देखो, हम मान लेते हैं पंद्रह सौ ग्राम की जो चीज़ थी उसका मूल्य कितना था, पंद्रह सौ था। यानी एक्चुअली में जो तो वो इतने की जानी थी। अब जो वो बेच रहा है वो कितना बेच रहा है, हज़ार ग्राम। हज़ार ग्राम में उसके पास एक्चुअली कॉस्ट कितनी आ रही, आ रही है, एक हज़ार रुपये की तो आ रही है। अब पंद्रह सौ लेबल करके बेच रहा है वो, और उस पर क्या कह रहा है भाई, भाई इस पे मैं तीस परसेंट डिस्काउंट दूंगा, यानी सत्तर परसेंट कीमत पर बेच रहा है, जीरो सात पंचे पैंतीस इतने में बेच रहा है। तो बेटा प्रॉफिट कितना हो गया, कॉस्ट तो उसका एक हज़ार की आई, बेच रहा है एक हज़ार पचास में, पचास का प्रॉफिट है, कितने पे है, हज-, कितने पे हुआ, हज़ार पे, और गुणा में सौ, प्रॉफिट परसेंटेज दो जीरो दो जीरो कैंसिल, एक जीरो, तो पाँच परसेंट इसका आंसर आ गया। बेटा ये सिंप्लीफिकेशन है, पहले यहाँ पे ऑफ है, पहले ऑफ को सोल्व करोगे फिर मल्टी, फिर भाग को, यानी बदमाश वाला फॉर्मूला लगा के इसको सोल्व करना है, कोई बड़ी बात नहीं है। आगे देखो बच्चे।